Hello hello friends, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे, चकाचक होंगे। मेरा भी बढ़िया चकाचक चल रहा है। सबसे पहले तो आप सभी को धनतेरस की ढेर सारी शुभकामनाएँ। हाँ, वीडियो थोड़ा लेट हो गया है, दीपावली ख़त्म हो गया है और मेरा वीडियो आज धनतेरस का ही जा रहा है। तो क्या करें, दीपावली था तो काम इतना ज़्यादा था कि जितना भी काम कर लो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। तो आज धनतेरस के दिन तो हम बस इसी कोशिश में लगे हुए हैं कि आज हम काम ख़त्म कर दें सारा। मतलब पूरा घर का जो सजावट है, जो सरियाना है, हर चीज़ है व्यवस्थित करना है, वो सारा आज ख़त्म ही कर लें, चाहे जितना भी लेट हो जाए स्नान करने में। क्योंकि आज का जो पूजा है वो हमने मेरे पापा को बोल दिए हैं कि आप कर लीजिएगा <laughs> पूजा, क्योंकि ना आज पता था कि खुद में ही कि लेट होगा ही होगा। तो बस यहाँ पे चल रहा था सारा। जो भी सामान था जहाँ समझ में आया वहाँ रखें। ये वाला ओवन जो है ये हम इस वाले मतलब किचन के बाहर वाले काउंटर पे रखेंगे। इस बार सोचे कि यहीं रखते हैं क्योंकि किचन छोटा है ना, ज़्यादा कंजेस्टेड हो जाता है। और धनतेरस के दिन ये भी हो जाता है, कहा जाता है कि कि दीपावली के पहले घर से जो कचरा निकला, साफ़ सफाई में जो गंदगी निकली, उसको भी घर से बाहर निकाल ही देना चाहिए आज के दिन, मतलब धनतेरस के दिन उसको घर से बाहर ही फेंक देते हैं। उसके बाद ही फिर दीपावली मनाते हैं, उसको घर में नहीं रखना चाहिए। मतलब होता है ना कि किसी कोने में जमा करके रख रहे हैं, एक ही दिन निकाल के फेंकेंगे, ऐसा होता है। तो बस वही था मेरा भी, जमा कर कर के रख रहे थे। तो बस ये गंदगी जो निकालना था वो सब निकाल के फेंक दिए। ये कहते हैं ना कि पहले से अगर टाइम हो तो लगता है जैसे कि अच्छा आज नहीं कल कर लें, आज नहीं कल कर लें, ऐसे ऐसे करके सोचते हैं कर लेंगे। लेकिन जब लास्ट हो जाता है तो फिर वो बहुत तेज़ी से मतलब कि पूरा जोश में काम करना शुरू कर देते हैं हम सब। तो यहाँ पे बच्चे भी लग गए थे और बालू लाए थे। ये वाला जो मेरा फ्लावर पॉट था आर्टिफिशियल, इसमें ना पहले से ही बालू भरा हुआ था और इसका जो नीचे वाला तला था बहुत ही पतला था, तो वो रहता नहीं था, बार बार गिर जाता था, पटका पटका के उसका बालू जो था वो थोड़ा थोड़ा करके बाहर आ रहा था। तो उसमें हम तो प्लास्टिक बांध दिए थे कि बालू बाहर ना आए। उसके बाद ना फिर आज फिर और बालू ला के फिर गमले में इसको शिफ्ट करके ऐसे कर दिए ताकि ये एक जगह रहे, गिरे ना। अब ये बार बार गिरेगा नहीं। और गिरते गिरते इसका पत्ता जो था वो भी ढीला ढीला सा हो गया था, लेकिन अब ये <laughs> फिक्स हो गया तो ये नहीं गिरेगा। और यहाँ पे दो चार मेरे पास कौड़ियाँ थी, तो ये कौड़ियाँ से इसको हम डेकोरेट किए, बहुत ही सुंदर लग रहा था।
तो चलिए काम तो होता रहेगा। और हाँ, पिछला वीडियो में एक फ्रेंड ने कमेंट किया था कि आप डाइटिंग करते हो। उनका कमेंट अच्छे से समझ में नहीं आया, बस इतना ही समझ में आया आप डाइटिंग करते हो। तो हम उनको बता रहे हैं कि डाइटिंग हम नहीं करते हैं। और डाइटिंग क्या करेंगे, घर में इतना कुछ काम होता है, इतना काम होता है कि डाइटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हाँ, वो जो जूस आपने देखा होगा कि आंवला और बीट का जूस पी रहे थे, तो वो डाइटिंग में नहीं था, बस ऐसे ही मिल जाता है तो हम बना के पी लेते हैं। और नहीं तो फिर <laughs> जो भी खाना होता है घर का, जो नॉर्मल खाना होता है जो कि डेली खाते हैं, रोटी चावल दाल, वो मेरा चलता रहता है, वो सब हम खाते रहते हैं। तो ऐसा कुछ डाइटिंग मेरा नहीं रहता। तो बस यहाँ पे मेरा सारा काम हो ही गया था धीरे धीरे सारा। दो चार कपड़े थे और बहुत सारे कपड़े तो हम रात में ही कर लिए थे और दो चार अभी बाकी थे वो भी हो गया, बेडशीट डाल लिए। उसके बाद इधर चल रहा था लाइटिंग का काम, ये भी आज करना ही ज़रूरी था क्योंकि धनतेरस है भाई, तो धनतेरस से ही लाइट लग जाता है और जलना भी शुरू हो जाता है। और आ, मेरे यहाँ ही सिर्फ नहीं लगा है, सबके यहाँ तो एक दिन पहले ही लग गया है, तो हमारे यहाँ तो एक दिन लेट हो ही गया। और ना ये सब लाइट के बिना दीपावली का मतलब ऐसा कहते हैं ना कि शोभा नहीं बढ़ता, लगाना ही लगाना पड़ता है। दिए तो हम जलाते ही हैं, लेकिन ये सब जो लाइट लाइटें होती हैं ये सब ज़रूरी हो जाता है।
एक और लगाओ यहाँ बीच बीच में तब अच्छा लगेगा। ऑरेंज ब्लू है ना ऑरेंज रहेगा तो अच्छा लगेगा।
अरे दूर ऑरेंज वो उठा के ये ऑरेंज
हाँ।
खराब है जब बोल।
दबाना हाँ देखो। दबा।
एक तो पकड़ दो।
और ये भी हो जाता है ना कि ये सब लाइटें जो है एक साल से दो साल, मतलब दो साल मैक्सिमम चलता है, दो साल से फिर तीसरा साल ये नहीं चलता, ख़राब हो जाता है, ऑटोमेटिक रखे रखे ही <laughs> ख़राब हो जाता है। हाँ, जो निकल गया अच्छा बढ़िया वाला वो तो फिर चल जाता है तीन चार साल आराम से। तो मेरे लाइटें भी देखिए लग गया था और जला के दिखा रहे हैं, अभी समझ में तो आ नहीं रहा, दरवाज़ा बंद करके दिखाएंगे ना तो समझ में आएगा अच्छे से कि कैसा लग रहा है इसका कलर। तो खैर ये तो रंग बिरंगा स्टार टाइप का था, जैसे कि लाल पीला हरा स्टार बना हुआ था, बहुत ही सुंदर लग रहा था। अब जाके इसका खूबसूरती दिख रहा है, दरवाज़ा बंद करके देखने से बहुत ही सुंदर लग रहा था। और और ये देखिए आज आ गया था यहाँ पार्सल, आज नहीं आया था, कल ही आया था, तो हम इसको खोले नहीं थे, रखा हुआ था। तो ये पार्सल में क्या है ये खोल के आप लोगों को दिखाते हैं। तो इसमें ना जो है सो आप लोग को बाद में दिखाते हैं कि इसमें क्या है। अभी आप लोगों को दिखाते हैं इस वाले डब्बे में कि इस वाले डब्बे में क्या है। और जितना भी शॉपिंग किए हैं ऑनलाइन, जितना भी मंगवाया पार्सल आया है, सारे में घर का ही डेकोरेशन का कुछ न कुछ सामान है। ऐसा कुछ नहीं कि अपने लिए या फिर <laughs> बच्चों के लिए कोई ड्रेस मंगवाए हैं, ये सब नहीं हो पाया क्योंकि ना लास्ट टाइम था और जल्दी जल्दी से ऑर्डर किए, उसके बाद ही ये आया। और वैसे भी Online shopping हम जल्दी करते नहीं हैं, वो तो बच्चे आए हुए हैं इसीलिए हो रहा था। तो ये मैंने मंगवाया है मीशो से। तो ये मीशो का था और भी हरा हरा सा फूल था, छोटा छोटा सा पॉट, बहुत ही सुंदर लग रहा था। फूल नहीं पत्ते थे सारे <laughs> हरे हरे। ये जहाँ रखने के लिए मंगवाए थे ना, वहाँ इतने ही छोटे छोटे से पॉट अच्छे लगेंगे देखने में, सुंदर लगेंगे, इसीलिए इसको सेलेक्ट करके मंगवाए थे। और इस वाले में जो चौड़ा वाला डब्बा हम खोले थे पहले, उसमें था ये वाला, ये स्टिकर टाइप का है जो कि इसमें ये कहीं भी वॉल पे चिपका दीजिए तो बहुत ही सुंदर <laughs> लगेगा। और ये वाला था जो कि इसमें कलर था, बहुत ज़्यादा कलर था, सिल्वर भी था, गोल्डन भी था और एक पर्पल भी था और पिंक भी था, लेकिन गोल्डन वाला ज़्यादा सुंदर लगा तो हम लोगों ने गोल्डन वाला मंगवाया। और ये वाला देखिए हम यहाँ के लिए मंगवाए थे और यहाँ अच्छा लगेगा ना, छोटा छोटा सा बहुत सुंदर लग रहा था, ग्रीन ग्रीन हरा हरा। तो ये तो हो गया था। और उसके बाद ये वॉलपेपर था, ये भी कल ही आया था। तो ये वॉलपेपर कल आया था, तो इसको ओपन का इसका वीडियो बनाए तो नहीं थे, लेकिन इसको आज चिपकाया जा रहा। फ्रिज के ऊपर वाले मतलब सामने वाले जो पल्ला होता है उसमें चिपका रहे थे। काफ़ी दिनों से ये हमारा फ्रिज का कलर लाल लाल दिख रहा था, थोड़ा सा चेंज किए, सुंदर लग रहा था देखने से, जैसे लग रहा था कि न्यू फ्रिज है। तो बस ये वाला भी हो गया था। फिर ये लोग दोनों भाई बहन इसमें लग गया था, ये वाला स्टिकर जो कि वॉल पे दीवार पे चिपकाना होता है, बहुत ही सुंदर लग रहा था। मतलब इन लोगों का था ना, बच्चे का होता ही है, बहुत बच्चों का ये आदत होता है कि जो आया उसको बस जल्दी जल्दी से चिपका ही देते हैं, मतलब थोड़ा सा वेट नहीं करना है, कुछ घंटे रुकना भी नहीं है। और ये लोग लग गए थे बस फटाफट से इसको भी सेट किए, बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। ये देखिए इसका फाइनल, बहुत ही सुंदर लग रहा था ये। लेकिन हम, मुझे ना लगा ना कि मेरे दीवार के कलर के अनुसार ये वाला अगर सिल्वर रहता तो बहुत ही सुंदर लगता और भी ज़्यादा लगता, लेकिन मेरा सिल्वर नहीं गोल्डन आया, तो खैर ये भी सुंदर लग रहा था। तो चलिए अब स्नान करने के बाद आप सबसे मिलते हैं। स्नान मेरा हो गया, पूजा पाठ तो हो ही गया था। उसके बाद यहाँ पे आ, कुकर में चढ़ाई थी, निम्मी चढ़ाई थी तहरी, तो ये बन गया था, तहरी बनाई थी क्योंकि ना आज बहुत ज़्यादा लेट हो गया था, भूख भी बहुत तेज़ लगी हुई थी सभी को।
और इतना जल्दी में फिर क्या बनता है, ऐसा कुछ बनने वाला नहीं था। रोटी में फिर टाइम लगता है तो तहरी ही बना के हम लोग सब खाए। उसके बाद फ्रेंड्स आप लोगों से मिलते हैं फिर दूसरे दिन। ये है फिर दूसरे दिन का वीडियो। तो अब आप लोगों को दिखाते हैं कि हम किचन के लिए क्या ज़रूरी सामान लाएँ जो कि ज़रूरत था, लेना था। तो धनतेरस में ना मेरा यही मानना रहता है कि कुछ ऐसा लो जिसको हम यूज़ कर सकें और सालों साल यूज़ कर सकें और जब भी यूज़ करें तो याद आए कि इसको हमने धनतेरस में लिया था। तो ये वाला हम लिए परात छोटा सा आ, कि कहीं भी कुछ भी काम आ जाएगा। तो बस फिर से एक पार्सल आया लास्ट। तो ये था, ये क्या था, ये आप लोगों को दिखाते हैं खोल के कि ये इसमें क्या है। और काफ़ी हम लोगों ने Online shopping कर ली थी बहुत ज़्यादा। उसके बाद इसमें था वॉलपेपर ये। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो लगी कैसा ये ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ अब टाटा बाय बाय कहने का भी टाइम हो गया है। फिर आप सबसे कल मिलते हैं दीपावली के वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय, सी यू.